ओके, अभी ये पूरा चैप्टर ही ख़त्म हो गया है। Let's work on some exercises here. ठीक है, combine the sets of sentences into simple compound and complex sentences. ठीक है, हमका, हम इनके एक एक सेंटेंस बनाते हैं। The car is very expensive, he can not buy it. अभी हमें, अभी हमें ये जो सेंटेंसेज हैं इन्हें जोड़ना है। ठीक है, इसका एक सिंपल सेंटेंस बनाना है। तो सबसे पहले सब, मतलब जो सिंपलेस्ट वे होगा हमारे लिए, जो सबसे आसान तरीके से हम बना पाएंगे हम वो करेंगे, वरना तरीके तो बहुत सारे होते हैं, लेकिन हम एक आसान तरीका देखेंगे। तो क्या आसान तरीका हो सकता है इसमें? The car is very expensive, हम क्या करेंगे इसमें यूज़ करेंगे टू इन्फिनेटिव का। ठीक है, टू इन्फिनेटिव का यूज़ कैसे यूज़ करेंगे? The car is very expensive to buy it, car बहुत महंगी है। ठीक है, दूसरा सेंटेंस क्या है? He can not buy it. ठीक है, वह नहीं, इसे नहीं खरीद सकता है। तो हम कैसे बोलेंगे? The car is very expensive. अभी इसमें ही भी तो है, ही को हम कैसे लिखेंगे? ही को हम लिखेंगे for him. The car is very expensive for him to buy it. To एक, टू इन्फिनेटिव का हमने यूज कर लिया। ठीक है, next, Milton was a blind poet, एक सेंटेंस हो गया। दूसरा, he wrote the Paradise Lost, मतलब पैराडाइज लॉस्ट के नाम की एक बुक उसने लिखी। मिल्टन एक ब्लाइंड पोएट था, उसने पैराडाइज लॉस्ट नाम की एक बुक लिखी थी। It is a great epic in English, यह इंग्लिश में एक बहुत ग्रेट है, मतलब ग्रेट किताब है, एपिक है। ठीक है, मिल्टन, अब इसको हम कैसे जोड़ेंगे? तीन सिंपल सेंटेंसेस हमको दे दिए हैं, अब हमको इनको जोड़ना है। ठीक है, सिंपलेस्ट वे में, सिंपलेस्ट वे क्या हो जाएगा, हम क्या करेंगे यहाँ से सबसे पहले Milton a blind poet, was हटाएंगे हम पहले। मिल्टन जो कि एक ब्लाइंड पोएट था, जो कि करने के लिए हम वॉज हटाएंगे। ठीक है, Milton a blind poet wrote a Paradise Lost, wrote the Paradise Lost, उसने क्या लिखी? पैराडाइज लॉस्ट लिखी। ही भी हटा देंगे हम यहाँ से। ठीक है, हम क्योंकि अब यहाँ से फुल स्टॉप हटा रहे हैं ना, हम तीनों को जोड़ रहे हैं। तो Milton a blind poet wrote the Paradise Lost is a great epic in English. यहाँ हम किसको डिफाइन कर रहे हैं? मिल्टन को डिफाइन कर रहे हैं। मिल्टन अ ब्लाइंड पोएट, ठीक है ना, जो ब्लाइंड पोएट है। ठीक है, रोट द पैराडाइज लॉस्ट, उसने क्या लिखी? पैराडाइज लॉस्ट नाम की बुक लिखी। अब ये पैराडाइज लॉस्ट नाम की जो बुक है is a great epic in English. ठीक है, इस तरीके से हम चीज़ों को कुछ कुछ वर्ड्स उसमें से हटाएंगे तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली एक सेंटेंस बन जाएगा। हम्म, नेक्स्ट, ही वर्कड हार्ड। दूसरा सेंटेंस है he failed in his attempt. ठीक है, उसने बहुत मेहनत की, ठीक है, फिर भी वो अपने अटेम्प्ट में फेल हो गया। तो फिर भी के लिए हमने क्या यूज़ किया था पहले? हमने यूज़ किया था यट। ठीक है, और ही वर्कड हार्ड में हमको लगाना पड़ेगा यद्यपि। ठीक है, यद्यपि मतलब हालांकि, हालांकि या यद्यपि, ऐसा हम लगाएंगे। ठीक है, तो उसको हम लिखते हैं दो, T H O U G H. तो हम कैसे स्टार्ट करेंगे सेंटेंस को? दो ही वर्कड हार्ड, फिर भी यट He failed in his attempt ठीक है? Next the meeting was cancelled first sentence हो गया। दूसरा sentence all the people left the place meeting cancel हो गई थी। दूसरा सेंटेंस सभी लोग अपने घर चले गए। ठीक है? मतलब क्या मीटिंग कैंसिल हो गई इसीलिए सभी लोग अपने घर चले गए तो इसीलिए को हम क्या यूज़ करेंगे उसके लिए? हम यूज़ करेंगे सो एस ओ सो ठीक है? तो कैसे बन जाएगा? The meeting was cancelled so all the people left the place ठीक है? Next my sister got married मेरी बहन की शादी हो गई। अगला सेंटेंस है she resigned her job उसने जॉब छोड़ दी। दोनों में हम रिलेट करेंगे तो कैसा रिलेशन बनेगा सेंटेंस में कि मेरी सिस्टर की शादी हो गई, इसीलिए उसने जॉब छोड़ दी। तो कैसा बनेगा? फिर से वही सो वाला। My sister got married so she resigned her job ठीक है, मेरी सिस्टर की शादी हो गई, इसीलिए उसने जॉब छोड़ दी। अगला देखते हैं। He heard about his success in the election ठीक है, उसने इलेक्शन में अपनी सक्सेस को देखा। ही जम्प्ड विद जॉय वो खुशी से उछल पड़ा। ठीक है तो उसने जब अपनी इलेक्शन में अपनी जीत को देखा तो वो खुशी से उछल पड़ा। ठीक है तो जब वर्ड आ गया यहाँ पर, उसने जब देखा तो जब के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? हम यूज़ करते हैं वैन. ठीक है तो वैन कहाँ लगेगा? तो वैन लगेगा सबसे शुरू में, ही के पहले। यहाँ जो आप देख रहे हैं, पेंसिल मार्क दिख रहा है, यहाँ पर वैन लगेगा। When he heard about his success in the election he jumped with joy यहाँ एंड नहीं लगेगा, यहाँ ही जम्प्ड विद जॉय ये पूरा का पूरा एक सेंटेंस एज it is आएगा लास्ट वाला। फिर से रिपीट कर रहा हूँ। When he heard about his success in the election he jumped with joy ठीक है? Next she earned a lot of money उसने बहुत सारा पैसा कमाया। She taught lessons to children उसने बच्चों को पढ़ाया। ठीक है? लेसन्स पढ़ाए। ठीक है? अब इनमें क्या रिलेशन हो सकता है? इसमें रिलेशन ये हो सकता है कि उसने, हो सकता है कि उसने बच्चों को लेसन्स पढ़ाए होंगे जिससे उसने पैसा कमाया होगा, है ना? तो उसको हम कैसे लिखेंगे? उसको हम एंड कर देंगे, ठीक है? एंड का यूज़ कर देंगे कि उसने बच्चों को पढ़ाया और उसने बहुत सारा पैसा कमाया। तो क्या हो जाएगा? She earned a lot of money and taught lessons to children लेकिन ये कुछ जम नहीं रहा, ये कुछ अच्छा नहीं लग रहा। क्यों? क्योंकि पहले तो वो आना चाहिए जो उसने पहले किया, ठीक है? और बाद में वो आना चाहिए जो उसने बाद में किया। तो पढ़ाया पहले होगा कि पैसा पहले कमाया होगा? उसने पढ़ाया पहले होगा, राइट? पैसा बाद में कमाया होगा। तो हम पढ़ाने वाला पोर्शन पहले ले आएँगे और पैसा कमाने वाला बाद में। तो कैसा हो जाएगा? She taught lessons to children and earned a lot of money. Got it? She taught lessons to children and earned a lot of money. She को हम बार बार यूज नहीं करेंगे, एक ही बार यूज हम करेंगे, ठीक है? You must show your ticket. आपको अपना टिकट दिखाना होगा। दूसरा, I can't allow you in. मैं आपको अंदर जाने नहीं दे सकता।
तो इसमें क्या डिपेंडेंसी है दोनों सेंटेंस की, कैसे हम रिलेट कर सकते हैं? ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि जब तक आप अपना टिकट नहीं दिखाते हैं तब तक मैं आपको अंदर जाने नहीं दे सकता, ठीक है। तो जब तक नहीं के लिए हम यूज़ करते हैं अनटिल। क्या यूज़ करते हैं? Until, U N T I L. सबसे शुरू में लगता है अनटिल हमेशा। अनटिल यू मस्ट इसमें से हट जाएगा क्योंकि अनटिल के साथ मस्ट नहीं यूज़ होता है, ठीक है। तो until you show your ticket, जब तक कि आप अपना टिकट नहीं दिखाते हैं, I can't allow you in. ये सेंटेंस एज इट इज, बीच से फुल स्टॉप हट जाएगा, कॉमा लग जाएगा, ठीक है। सेंटेंस क्या बन जाएगा? Until you show your ticket I can't allow you in, ठीक है। ओके, नेक्स्ट, ओके, अभी हम देखते हैं combine each of the following sets of sentences into one complex sentence. ये तीन सिंपल सेंटेंसेस के सेट्स ऑलरेडी दिए हुए हैं, इसका एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाना है इस बार हमको, ठीक है। Let's make the complex sentences. He teaches English, he has no experience. ये पहला होगा, he teaches English, he has no experience, everyone likes his teaching, ठीक है। ओके, इसका कैसे, तीनों को हम कैसे जोड़ेंगे? He teaches English, he has no experience को हम क्या करेंगे? विदाउट एनी एक्सपीरियंस, या विदाउट नो एक्सपीरियंस लिखा है बट यहाँ होगा विदाउट एनी एक्सपीरियंस, इसको करेक्ट कर लेंगे आप, ठीक है। या फिर लिख सकते हैं आप, अगर नो लिखना है तो लिखेंगे विद नो एक्सपीरियंस, या तो हम लिखेंगे he teaches English with no experience, या फिर हम लिखेंगे he teaches English without any experience but everyone likes his teaching. यहाँ पर लेकिन वो बिना किसी एक्सपीरियंस के पढ़ाता है टीचर, लेकिन सभी लोगों को उसका टीचिंग पसंद है, सभी, है ना, एवरीवन लाइक्स। तो लेकिन के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? But, but everyone likes his teaching, ठीक है। Next, he has less money, उसके पास कम पैसा है। He lives very happily and contentedly. Content मतलब क्या होता है? कंटेंटेंट मतलब होता है सुखी, खुश, ठीक है। He lives very happily and contentedly. तो उसमें क्या बताया गया, रिलेशन क्या है दोनों सेंटेंस का, कि उसके पास पैसा कम होते हुए भी वह कंटेंटेंटली और खुश रहता है, ठीक है। तो हमने क्या बताया था इसके लिए? हमने बताया था फिर भी के लिए हम यट का यूज़ कर सकते हैं और यद्यपि और हालांकि के लिए हम दो का यूज़ कर सकते हैं। कई बार हमको यट का यूज़ करना ज़रूरी नहीं भी होता है, ठीक है। Though he has less money, उसके पास यद्यपि हालांकि उसके पास कम पैसा है, he lives very happily and contentedly. यहाँ पर हम यट का यूज़ कर भी सकते हैं, ठीक है। तो वो सेंटेंस कैसे हो जाएगा? Though he has less money yet he lives very happily and contentedly, जैसे हमने यट का यूज़ पहले किया था, ठीक है। और बिना यट के भी यूज़ कर सकते हैं।
I went out yesterday it was raining then क्या बोल रहा है? मैं कल बाहर गया। और दूसरा सेंटेंस उस समय बारिश हो रही थी। दोनों का रिलेशन क्या हो जाएगा कि मैं कल जब बारिश गया, कल जब बाहर गया, तब बारिश हो रही थी। तो जब आ गया राइट तो जब के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? हम यूज़ करते हैं व्हेन तो हम सेंटेंस स्टार्ट करेंगे व्हेन से। When I went out yesterday when I went out yesterday it was raining then अगला sentence as it is okay next he is my friend he wrote me a long letter वह मेरा दोस्त है। He wrote me a long letter उसने मुझे एक लंबा पत्र लिखा। I could not understand his handwriting मैं उसकी हैंड राइटिंग समझ नहीं सका। ठीक है? अभी क्या हो जाएगा? He is my friend तो ऐसा कैसा आ गया? ठीक है? He wrote me a letter को हम क्या करेंगे? हु के साथ जोड़ेंगे। Who wrote me a letter who का मतलब होता है जिसने। हु का मतलब हमेशा कौन तो होता ही है, लेकिन वो क्वेश्चन की फॉर्म में हम जब भी लिखते हैं तो उसके बाद हमेशा हेल्पिंग वर्ब आती है। लेकिन जब इसके बाद हेल्पिंग वर्ब नहीं आ रही है हु के बाद तो इसका मतलब है ये जिसने या जो के फॉर्म में बात कर रहा है, ठीक है? तो वह मेरा फ्रेंड है जिसने मुझे लंबा लेटर लिखा है लिखा लिखा, ठीक है? Who wrote me a letter I could not understand his handwriting लेकिन मुझे उसकी हैंड राइटिंग समझ में नहीं आई। अब हम लेकिन बोल रहे हैं बीच में तो लेकिन के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? But but I could not understand his handwriting ठीक है? He is my friend who wrote me a letter but I could not understand his handwriting next we stayed the night in a friend's house हम उस रात अपने दोस्त के ही घर में रहे या रुके। It was a dark stormy night वो एक बहुत काली और तूफानी रात थी। The sky was cloudy आकाश जो था वो पूरा बादलों से भरा हुआ था। मतलब अब क्या रिलेशन हो सकता है इन सेंटेंसेस में? ऐसा लग रहा है ना कि कोई ये बोल रहा है कि आ, किसी पर्टिकुलर रात में जब वो अपने फ्रेंड के यहाँ गए होंगे उस समय बहुत आकाश भरा होगा आसमान में बादलों से और बहुत तूफ़ानी और जो जो है मतलब डार्क रात होगी एकदम ऐसा खतरनाक एकदम माहौल हो गया होगा तो उनको रात को वहीं रुकना पड़ा होगा राइट तो उसमें उसको हम किस तरीके से हम हिंदी में बोलेंगे ठीक है? क्या कि हम अपने दोस्त के घर पे रुके क्योंकि, ठीक है? क्योंकि हम इस यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं वर्ड का, ठीक है? It was a dark stormy night यह एक डार्क स्टॉमी नाइट थी, ठीक है?
और क्या था? स्काई वो अच्छा ये दो ये दो सेंटेंसेस दिख रहे हैं द डार्क स्टॉर्मी नाइट ये किसी आ, आ, किसी माहौल को बता रहे हैं। दोनों अलग अलग किसी माहौल को बता रहे हैं कि एक तो बता रहा है कि आसमान में पूरे बादल थे और एक डार्क स्टॉर्मी नाइट थी, यानी कि हम दोनों को एंड से जोड़ सकते हैं और से जोड़ सकते हैं राइट तो it was a dark stormy night and the sky was cloudy ठीक है? और पहले जो सेंटेंस है उसके बाद हम क्या लगाएँगे? उसके बाद हम लगाएँगे एज या because for example we stayed the night in a friend's house as it was a dark stormy night and the sky was cloudy. और बिकॉज़ का कैसे हम यूज़ करेंगे? We stayed the night in a friend's house because it was a dark stormy night and sky was cloudy. इस तरह से हम यूज़ करेंगे कंजंक्शंस का इन सेंटेंसेस से कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाने के लिए। Socrates was given a cup of hemlock. Hemlock क्या होता है? हेमलॉक होता है कि एक जहरीला पौधा होता है, ठीक है, उस पौधे से बना हुआ जहर होता है, ठीक है, hemlock. Socrates was given a cup of hemlock. Socrates कौन था? सोक्रेट्स एक एक्चुअली एक दार्शनिक थे, एक संत बोल सकते हैं जिसको, ठीक है, संत थे। तो Socrates was given a cup of hemlock, कि सोक्रेट को एक कप जहर दिया गया था, ठीक है। ही ड्रैंक इट, उन्होंने उसे पिया। His friends were standing near him, उसके दोस्त आसपास खड़े थे। द हिस्ट्री सेज, ठीक है, इतिहास कहता है। अभी क्या हो गया कि इतिहास क्या कहता है उसके बारे में बात की जा रही है। तो जो इतिहास जो कह रहा है, हम ये बात को हम पहले बोलेंगे, तो हम सबसे पहले सेंटेंस से स्टार्ट करेंगे, द हिस्ट्री सेज, ठीक है, द हिस्ट्री सेज दैट, उसके बाद हमने लगा दिया दैट, ठीक है। हम जैसे बोलते हैं ना आ, कि मेरा दोस्त कहता है कि, या मेरी माँ कहती है कि, तो हम की लगाते हैं, तो वो की जो है उसको हम लगाते हैं, उसके लिए हम दैट का यूज़ करते हैं। हिस्ट्री सेज, इतिहास कहता है कि दैट, ठीक है, Socrates was given a cup of hemlock, ये पूरा का पूरा सेंटेंस वैसा का वैसा, ठीक है। ही ड्रैंक के बीच के पहले हम लगा देंगे which. So history says that Socrates was given a cup of hemlock which he drank, जो कि उसने पी लिया, ठीक है, जो कि which he drank. His friends were standing near him, कब पिया था? जबकि उसके, जबकि उसके दोस्त आसपास खड़े थे, मतलब उस, वो जब जहर पी रहा था उसी समय दोस्त भी खड़े थे ना, राइट। तो एक साथ जब दो काम होते हैं तो हम लगाते हैं वाइल। तो एक काम को बोलने के बाद हम जब दूसरे काम को बोलते हैं तो हम वाइल लगाते हैं, ठीक है। सो कैसे बनेगा? History says that Socrates was given a cup of hemlock which he drank while his friends were standing near him, ठीक है, while his friends were standing near him, इस तरीके से सेंटेंस कंप्लीट हो जाएगा। Okay, so students this chapter is completed now. Second chapter of grammar is also complete, ठीक है। आप इसको अच्छे से समझने के लिए वीडियोस बार-बार देखिए और इसको अच्छे से समझिए, ठीक है। अब नेक्स्ट चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे अगेन इंग्लिश रीडर का, ठीक है, and that will be the chapter third. Okay, thank you.